चनम से हमारे साथ भेध भाव किया जाता है क्यूं? उठना, बैठना, खाना, बोलना, हसना क्यूं हर चीज का लिहाज हमें ही सिखाय समझाय जाता है क्या हम इंसान नहीं है? है तो इतना भेध भाव कियो किस काम की है ये तरख की? किस काम का है ये समाज जो आज की जमाने में भी ओरतों को इंसान मानने को तयार नहीं बेस अवान फीड बग्री और आग्दों में चैसे कोई फर्क ही नहीं है सर हमारी कंपनी के तरफ से आपके लिए 76,000 का प्री अप्रूब लोन पास हुआ है क्या आप लेना चाहेंगे नो प्रॉब्लम सर, नो प्रॉब्लम थैंक यू, आपका दिन शुब्रो बॉर मॉर्निंग मेडम तो आपके अवर्स में सोकर, वोमिन काट प्लेक कर रहे हैं आप कि मैं प्रेगनेंट हूँ, बहुत दुखी हूँ, बहुत प्रेशर में हूँ सॉरी सर, सर पर मैं कॉल परी थी कॉल डिसकनेक्ट तो मैं थोड़ा सब थोड़ा नहीं मैडम, बहुत आराम करती हैं आप, मैं देख रहता हूँ आपको और आपके थू जो लोन सेंक्शन हो है अभी तुकुन की रिकवरी नहीं हुई है उन पर ध्यान दो, अगर वो रिकवरी नहीं तो पैसे सारे तुम्हें बरने पड़ेंगे यह पर जेल जाना पड़ेगा, सब्सक्राइब? Sir, please calm down sir, ऐसा नहीं होगा वो रिकवरी जल्दी हो जाएगी, इंस्टार्म में जाएगी अगर वो रिकवरी नहीं हुई ना, तो सारे पैसे बोगतने के लिए तेया रहे ना जल्द काम करो, और आप लोग भी, काम बीटिये मुम्तास एक अडवाइस दो तुमको तुमेना इस वर घर पे बैठके रहस्त करना चाहिए वरुन तुम्हें बताये दुधाना एमत का काम ठीक नहीं चल रहा है और जब तक उसका काम ठीक नहीं होगा मुझे जौब करनी पड़ेगी उसका काम तो कभी भी ठीक नहीं चलेगा क्योंकि उस सीरियस ही नहीं अपने काम के लिए उस पता है ना कि तुम यहापे हो, कमाने के लिए ऐसा नहीं है वरुन एहमद अपनी पूरी कोशिश कर रहा है तुम एहमद को खुदा मानना बंद करो औरे नवीन सर का लोन क्लियर करवाओ तुम पता है ना एक नम्मर के कमीने आदमी है एहमद, फोन उठाओ एहमद, कहां बिजी हो उंतास, अभी तक यही हो चलो, कर तुमें डॉप कर देता हूँ बैठ जाओ, रात बहुत होगे, चलो राम सर्फ एहमद, मैं वाँ ओफिस के बाहर से कम से तुम्हें लगा रही थी और तुमने मेरा फोन नहीं उठाया और मैं वाँ बेवगूफ की तरह सोच रही थी कि तुम शायद बिजी होगे उंतास, I'm so sorry वो पाइनल मैं आचा रहा था, मैं देखने के लिए बहाने बनाओ, तु मैं पता है तुम्हारी वज़े से रोज नवीन सर्स तब के सामने मुझे कितना सुनाते है वो लोन अमाउंट्स के लिए तुम मुझ का गुस्टा मुझ पर क्यो उतार रही हो मैं लोग तुम्हारे पास इसलिए लेकर आता उम्तार, क्या हुआ? कल की बाद सब्ते माराज हो तुम्हारी बोला था ना तुमको सौरी बोलने से सब ठीक हो जाएगा, क्या है मत? मैं हूँ ना, मैं सब ठीक करदू अच्छा सुनो, शुकुला के लोन की किष्थ है तुम जमा कर देना तुम्हा कर देना, किरो तो यह तुम्मुझह क्र दे रे हो? शुक्ला सिका हों ला किष्थ कंपनी को ट्रांवर करें तुम जमा करो यह कॉम्पनी में जाके जमा करें भाद to एगी है तुम्ही इसनिन कोंकर्ती हो? एँउ दीका शिटनो इंस्टॉल्मेंट देने में गड़बड़ी कर रहे हैं, तो… तुम बात तो करके देखना, माने तो ठीक, ना माने तो ठीक, हाँ? जगएपली गेतना तुम, क्या खा डोक्टर ने? यही कि स्ट्रेस कम लो, और आराम करो. जो कि मेरे लिए पॉसिबल नहीं है, कैर तुम बताओ, कब तक वापस आ रहे हूं? मुंताज, तुमे बताया थाना मंडे को आउँगा, कल पहुंच जाओंगा बाराः बचे तक है. एहमद, प्लीज जल्दी वापस आओ, मुझे अच्छा नहीं लग रहा है, बहुत घबराइट हो रही है. मुंताज, अब तुम दुबारा शुरू मत हो, आ रहा हूं नहीं कर दो. एहमद, कौन है? कौन है? एकमज, तुरवाजे पर कुई है. एहमद, मुझे कौन आगे? कौन आगे? मुंताज, कौन आगे? कौन है? दो, दो, दो. दो, दो. दो, दो, दो. दो, दो. दो, दो, दो. दो. कहा ने जरूँ उथे? मुंताज, मुंताज. HR021K2021. यह सब क्या है? शुवाना अपा? मुम्तास का है? साफ, यही है एहमद, मुम्तास का शोहर. मिचरी का अर्फा मैना चल रहा नसाथ. पता नहीं है मकर उसे छोड़ कर कहा भाग गया था? यह नहीं नहीं बता है कि कल दो आदमी जबर जुस्ति आपकी बीबी गढ़ से उठा के ले लेगा. शुड़ाँ! क्या? मुम्तास ने कभी कुछ बताया था सा? नहीं सर, मैं तो तीन दिन से काम के सेलसले में बाहर गया था. अब ही लोट रहे हुं आपके सामने. तुम्हारा फोन क्यों से चापँ और मुम्तास ने बंदे? मुम्तास का फोन बंदा है ये तो मुझा नहीं पता. और फोन की ब्टेड होगी तो रास्ते में बंद होगया. रास्ते में कोई चार्ज करने के जगह नहीं में इसलिए भी भी बंद है साहाब, खल आदमी जो इस गारी से आय थे, उस गारी का नमर मैंने नोट कर लिया था, ये लीजिए ये लीजिए ये गारी तो हर्याणा के रामफल चोदरी के नाम रइस्टर है तुमने कभी सुना इस रामफल चोदरी का ना अचा मुम्तास का हरयाने से कोई कनेक्शन सर माय का है हरयाने में मुम्तास का हम दोने भाग की शादी की है मुम्तास के घरवाले शादी के एक साथ खिलाफ थे यह लोकल लोग घर से बाग कर शादी करने को या गहर विराद्रीमन शादी करने को गलती नहीं पाप समझते हैं यह लोग अभी भी पुराने रीत रिवाजों को पगड़के बेख़्े हैं सर, यह वही गाड़ी है जिससे किड्नैपिंग हुई थी 2-0-2-1 राओ दरोगा, आओ, आओ, भाग ये भारे, गलोगे, चाहे पानी कुछ पता था, पुलिस आने वाली है, तो पहले ही पंचाज चोड़ ली दरोगा, यह गाओं है, यह पूरा गाओं, दान्त कटी रोटी की तरह रहता है खारे सहर जैसा नए, बगल में कोई रह रहा है सालों से, और पता ही नहीं कोण है, यह आता मारी रोज की बेठिक से, तो गाड़ी तुम्हारी है, हाँ, तो यह कि इस गाड़ी में, दिली से मुम्ताज एमत नाम की औरत को किड्नैप किया गया है, किड्नामत है, मुम्ताज सुना भाई, मुम्ताज किड्नैप हो गई, ओ शाहा जहां पता नहीं कहा खड़े खड़े कियार करता, मजाक नहीं कर रहा हूं मैं, मैं भी मजाक नहीं कर रहा हूं, कोन मुम्ताज, तो मत, यह मुम्ताज, यह मुम्ताज है, यह मुम्ताज है, यह मुम्ताज है, यह मुम्त ये जोती है मेरी बावू, मेरे पेड़े संधीब की लुगाई, और छे मेने पहले ये भगार कर ले गया था और भाई चोर का सीना तो देखो, कैसा चोड़ा कि पुलिस ले करा गया जो मुम्ताज है ना, जोती जब भागी थी, तो उसकी कंपलेंड हमने की थी, उसकी एफाई कॉपी है हमारा, ला दिखा, ये देखो जी, ये है वो कॉपी हमारे काउं का चोरा कपिल, परसनों दिल्ली किया था, जित्वाच जोती से टकरा गया, उसने आकर काउं में बताई की जोती दिल्ली मे रही है, तो हम जाके उसे ठालाए, अब जे बताओ, इसमें किट्नैपिं किस बात की, ये बस लड़की का नाम जोती है, तो तो मुमता क्यों बता रहा हो, सर ये लोग ठीक किया रहे है, उसका असली नाम जोती और मेरा पंक्या जै, सर अम दोनों नाम बदल करें दिल्ली में ला रहे थे, हम अगर नाम नहीं बदलते ना, तो ये लोग हमें ढूंड के जांच से मारते थे, सर, हमारी मजबूरी थी, हाजी, हो अब आपका काम हो गया, आप निकलो यहां से, यहां अमारे घर का माम ला है, हमने पट लेंगे, सर पीस, सर पीस आप एक बद जोती को बाहर बुला देजे, उसकी जानों खोतरा है, सर, उसकी छोड़ तू अपनी सो, सर, ओले करने यहां जै, सर, जोती के पेट मेरा चांत खड़ा है, जिस ओरत को किट्रैप करके लाए हो, मुम्ताज या जोती जो भी है, इससे मिलना है और मिलके ही जाएंगे, सवाई बात समझ में, जलो हो टो, यह मारा गर है, अंदर जाके दिखाओ, तरोगा अंदर तो जहां नहीं पाओगे, मैं भी देखू थारे में इतना चिलानी की जरूतना है थान्य जोती महरा वारिस हमें देख के चली जाए, पिर सुस्री जहां जाना चाहे जाए, वो ही मतलब नाय मनिगा, अब रास्ते से हटो, वरना सारे के सारे जेल जाओगे, अटाओ एलाठिया, तो अटाओ, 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 शर्मा, तोमर, यह दोनों कमरे चेक करो, शर्मा, तोमर, शंताओ, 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 केसे हो, तुम ठेक हो रावटा, एक चलाओ, इन लोगों से डरने के जरूरत नहीं है, अब राव मत, तुम सेफ हो, देखे, गाम्वालों से ताम ने काफी कुछ उन लिया, अब आपकी स्टोरी आप बताइए, सर, पेरे बापो एक करीब किसान है, जमीन के नाप पर एक छोटा सा टुकड़ा है, इसके कमाई से घर चलाना बहुत मुश्केल है, पढ़ाई तो तूर की बाद थी सर, पर मैंने बहुत महनद की सर, पढ़ाई में अच्छी थी मैं, इसलिए ट्रैजिवेशन तक वजीफे प कुछ बनना चाहती थी, पर एक दिल पासवाले गाहों में एक एक शादी में गई मैं, महसंदीप की नज़र बुच पर पढ़े, उसने अपने बापों को रिष्टा लेकर मेरे घर भेज़ दिया सा, और मेरे बापों को लगा कि लड़की की शादी बिना दरेच के हो रही ह तो उन्होंने मेरी जबरदस्ती शादी कर दी संदीप के साथ, जहां मुझे प्यार, इजज़त, कुछ ना मिला, लेकिन इतना काफ यह नहीं था से, एक दिन, अरे आप कुछ चाहिए आपको, हाँ, मने तू चाहिए, तू चाहिए, तू तू मलाई की तरह आई ता हम, चो पिताजी, चोड़ा पादी है, चोड़ा पादी है, चोड़ा लगा रखाय है, तू मारा छोड़ा आज्याकारी है, इजाजत लेकर यह अंदर आया है, समझे, और एक बद कान खुर के सुन ले, अब तो सिने अब संदीप की लुगाई नहीं है, रिंकू की लुगाई है, क क्या कह रही है, माँजी, सुना आपने, सुना, क्या कह रही है, माँजी, जोती संजा कर, जिस बात में परिवार की बलाई हो, तू मान लेनी चाहिए, चल जा, साब बास छोड़ा, साब बास, देखा, मां की किती फिकार है, चोड़े मुग, अभी एक बात तू भी सुन ले तू भी मान जा, और अगर नहीं मानेगी ना, तो तेरी बाप के गर छोड़ाएंगी, फिर दिगाती रहना, अपनी मास्टरानी उधर, अरे ब्याई हुए छोड़ी घर पर जाएगी ना बाप बाप के, तो तेरी बेहम की साधी तो होने से रही, हाँ? सर्मेर, मैंने यह सब अपने मापू को बताएं, लेकिन उल्ठा वो, वो मेरे सासुरान वालो को सपोर्ट करने लगे, उस दिन के बाद, तोनों भाईयों का जब जी चाहता, वो मेरा रेप करती, और मुझे यह सब सेना पढ़ता, क्योंकि मेरे पास और कोई चाहरा नही थ सर्थ, तिर एक दिन मैं पंकच से मिली, वो गाव में बाहर से कुछ मजदूरों को लेकर आया था ठेके पर, उसने मुझ से वादा किया कि वो मुझे इस नरक से छुटकारा दिलाएगा, पहले तो मैं डर गई, मुझे यह सब इंपॉसिबर लगा सर्की कहीं लोग को पता मुझे जहां से मार दिया तो, लेकिन जब मैं प्रेगनेंट वी सर्थ, तब मैंने सोच लिया था, कि अपने बच्चे को इस माहल में नहीं जीने थूंगी, उसे यहां पैदा नहीं उने तूंगी सर्थ, इसलिए मैं पंकच के साथ दिली भाग गई, मुझे लगा कि मैं उ चालीजे सर्थ, प्लीज मैं आठ जोटे, सर्थ, इसलिए लोग मुझे महार देंगे सर्थ, प्लीज इसलिए दोका जूट बोलनी से छोरी, तहने कद सुना कि महवविवा होए, छोरी कभ्या एक छोरे से होए और सब की लुगे ही बन जागी, जाके संग कोई अद्निया चार होता तो मैं चुपचाप सेंग करता, जे सब तो इस छोरे के चक्कर में खरता, जे सब तो इस छु जूट ना बोली से, अरे, इसके लच्छन तो छुरू से ठीक ना थे, इसलिए तो जल्दी ब्या करा दिया मैंने इसका, पाकि ब्रादरी में नाक ना कटे मारी सार, सर, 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 सर प्लीज मेरा एकिन करिये सर, आप चाहे तू भी बिट्टो से बूच्छ सकते हैं, उसको इस अब पता हैं, इन लोगों ते मेरे साथ क्या किया है सर बिट्टो कहुन हे, रहा ले जाकराणी तो इसके गड़ी लडली है अपसे तुझे फटे पुराने कपड़े पहनने की जरुवत ना है, ये ले अपसे इने पहनने, और और किसी चीज की जरुवत होना, तो बता दे ला हाहा, लुटा दे सारा घरली पुटादे इस पर, तो कराणी को माराणी मना दे, पैर की जुद्धी को सिर पे चड़ा रखा है बुलाए ये बिट्टो को, कहां से बुलाएं, ये बहागी उसके पीछे, वो बहागी, दो मेने हो गए, घर का पैसा, जेवर सब लग के बहागी, तो आपकी थाने में रिपोर्ट लिखाए दी चोरी की, ना बिट्टो मिली, ना चोरी का समान, ने ने, सर, सर ऐसा नहीं हो कि मेरे होने वाली उलाद सही सलामत रहे, जोणी जोधी के पेट में है, तेरा बजचा, जोधी, तुम कहते क्यों नेए, क्यों ये विरे उलाद है? रवधा? जोधी, इधर देखो, यह मेरि उलाद नहीं है? जोदि तुम्हारे लिए में यहां मरने चला आया इनसर लिए इन सर लिए यहां थेड़ाद किया चलो गजी देख लिए आपने अपना पेली पताया था आपको कि यह बाला कि यह संधीप का है और यह संधीप किलू गई और बिनने ताला की ये शादी वैसे भी गया कानूनी है, हमको कुछ नी चाहिए, हमें अपना बारिस मिल जाए, फिर इसकी मर जहाए बहाँ चली चाहिए चल उठाले चल इसको ए भाई कर रहे पंकाज, प्लीस मुझे अपने साथ ले चलो, पंकाजी लोग ये लोग मुझे भादेगे पंकाज, प्लीस सर आपको जो करना है किजी, मेरा इसके साथ कोई रिष्टा नी है पंकाज अजे, बंद कर ते रहना तक, और कितनी भेचेती कर राएगी मारी तू संदीब, चल काजीए बिठा इसको, एचादेगे नहीं, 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 सर बुझा पंके साथ नहीं जाना है, सर मुझे बचा लीजे, सर मेरे पच्चे को बचानीजे, स्मौट दर लग रहे जोती आप लोगों के साथ नहीं जाएगी, अपने पिता के साथ जाएगी रहतरो का के बोल्रस है, मैंना ले जासा कोई भी नहीं, रहे बिरादरी में हुकका पानी बंद कराएगा, क्या मारा अरे ब्याई छोड़ी है, पियर नहीं इससे सुराइल जाएगी चौप, बखवास नहीं, वहना सब लोगों को हवालात में डालूँगा मैं यह कानून तुम्हारे समाज के हिसाब से नहीं चलता है कानून के हिसाब से समाज चलेगा और हाँ, जोती को या उसके बच्चे को नुक्तान पहुंचाने की सोचना भी मत लेखे जाओ उसे, जाब बिटा और तुम लोग, जोती का बुरा करने के बारे में सोचना भी मत और निकलो आएंसे, चलो दीती जोती रेया, दोर्यते, पीड़ा मोट्टा काम करके आईसे ना, जुख्युझ प्रशोरी से, गणागाले लगनी की जुरोत नासे बाप्पू, आपको कभी तरस नहीं आता मारेपे, शक्जी बेटे हो तन्न्ने, अएधा तरस मारेपे वे, थारे, कर्तूत की वजे साथ मारा गाम में, मारा दर्वाजेप कोई ठूगणे तक ना आता हैं? मारा पसना चलिया, मैं तो वही थाने में गल्ला गोड़ देता, थारा में! कर दो दो कर दो वही थे प्यांगा हैं? क्योंदे ऐ jijको। क्योंदे अएजिया? क्योंदे आ क्योंदे वा लगए देना तक है इनलिता हैं? यार पुरा घर चान बारा है कहीं नहीं मिल रहा है यार तो इतनी सी चीज संबाल की निजख सकता अब गलती की है तो भुगत अब मिझे तो समझ में नहीं आरा क्या करूं तू ही बता दे मुझसे मत पुछ जो करना है कर जोती के अनुसार शादी के नाम पर उसके साथ चल हुआ था जमीन का बटवारा बचाने के नाम पर उसे दोनों भायों की पत्मी बनाया जा रहा था एक औरत की बली चड़ा ही जा रही थी इसलिए वो अपनी जान बचा कर अपनी इच्छा से अपनी जिन्दगी जीने के लि लाया गया लेकिन पुलिस के सामने ये साबित होना बाकी था कि जोती बहु विवा याने के पॉलीगेमी का शिकार थी या नहीं और भी ऐसे कई सवाल थे जिनके जवाब नतारत थे जोती ने पंकच से जूट क्यों बोला कि उसके पेट में पलने वाला बच्चा पंकच का है और अगर पंकच उसे छोड़ चुका था तो इस बार वो भाग कर कहां और किस के पास जा रही थी क्या जोती जूट बोल रही थी और सच कुछ और था या फिर उसका डर सही था और उसकी जान को खत्रा था बचिक किसे था सीकुच में पार ख OFF दुब किसोपक अेरी की जो ढु़र रही और जिजवानُ किसक ही अच हे teo था सु़र किसक थाप्स कर द prayedक हे कि अजिसने भी से मारा है लगता पैचान मिटाने के लिए जलाने की कोशिश की लेकिन जला नहीं पाया पर सब्सक्राइब बैग लगता इसने फिर से भागने की कोशिश की जोती का डर सही निकला आठाला पिचारी को अमने इन लोगों के साथ इसे भेज रहा ही नहीं चाहिए था बोडी जिस तरह से डिकंपोज हुई है उसे देख कर असा लग रहा है इसका मॉडर तीन-चार दिन पहले ही हो चुका है आसपाट शेक करो देखो कुछ मिलता है तो सब बोडी सी इतने बदबोवा रही है गावादों ने यह सुंगे हमें कोन किया था तो बोडी बुरी तरह सड चुकी कह पाना मुचकी लेकि कैसे मारा गया होगा और यह इन्होंने तो मिसिंग गम्लेंड में ने लिखवा है के कंपने लिखवा था मनने तो पता था फिर से भाग जागी कब गाया बोडी चार दिन पहले सबरे नीन से उठे तो गर में ना दिकी समझ गे भाग गी सोर इसलिए नहीं मचाया कि बेज जती हो जाती अच्छ अरा मर गई इसके चाहने वाले तो गाम में आने लगे थे उनके कारण और मिट्टी पली धोरी थी मारी मतलब को यह था मने अपनी आख्यों से देख्या था जब उसे मारागर छोड़ी दिया था मारे वारिष को लेके भाग गई थी इजत को भट्टा भिठा दिया तो अमें के मतलब उस उसरी जिन्दा है या मर गई तुम लोगों ने उसे मारने की धंकी दिती थी ना भूल कर रहे दर होगा अरा वईश बढ़ाना है उसके पेट है यह घृती जिस राथ गाया वोई तू का था अधर पिदे और कहां थे हमां तू रहे घर पई था किशन ने बताया कि जोती से मिलने कोई आदमी आया था अंदाजा है और था वो यह तो पता नहीं कौन था रहां कोई तो बिलने आ था है भाई साब यह कह घर ऑंकर तो य पैसे लेकर भागिया हो तो जेल बजवाएगा बेवकूफ लग रहे हैं नहीं नहीं भाई सब्सक्राइब अपने बाप के अगर पर वह जाके बिए शर्मा जोती ने बताया था कि उसे बहु विवा पॉलीगेमी के नाम पर दोनों भाईयों के साथ सोने के लिए मजबूर किया जा रहा था जिसकी गवाँ उनके घर की नौकरानी वह बिट्टो थी अब यह जोती छूत बोल रही है सच बोल रही है यह जानने के लिए बिट्टो का मिलना बहुत जरूरी है लेकिन सर्च जोती अच्छ प्कार अपने गर रही है जब दोनों का मिलना बात दरोरी है यह जलती क्यों है तन्य मरने की एक बार महरा काम हो जाने दे पिर तेरी यो इच्छा भी वूरी कर देंगे उससे पहले तन्य मरने तो देंगे नहां इसले खा पी कि तु मस्त रहे दो ना मुझे जनने दो मैं किसो कुछ नहीं मताऊं, मुझे जनने दुए हासे यो तेरी सजा है जिसे तुझे भुखतना पड़ेगा मुझे नीए खाना झाniestrp तक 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 तेरी सजा पुरी ना होती, घाना भी पड़ेगा, पीना भी पड़ेगा, और जीना भी पड़ेगा मुझे निकालने में मदद करेंगे ना, तो मैं वादा करती हूँ आपके पैसे वापस दिलवाद होगी तो मैं मेरी होने वाले बच्चे के कसम खा रही हूँ, मैंने कोई दोका रही हूँ, उल्टा मेरे साथ दोका हुआ, सर प्लीज मेरे मतद करेंगे मुझे बद बनाओ इस तरह से बात बात, आई ना समझ में, है? कौन है तू? सर वो गिरगडा रही थी, सर बच्चे की कसम खा रही थी, मुझे समझ में नियारा के फ्रॉड उस ने किया या फिर किसी और ने किया अच्छल ये फ्रॉड था क्या? और तुम्हें क्यों लगता है कि जोती इसमें इन्वाल थी? जोती मेरे यहाँ पर लोन डेपार्टमेंट में काम करती थी, जितने भी ये लोन सेंक्शन हुआ है, सब उसी के थूर हुआ है Sir, ये दो लाग के लोन का अप्लिकेशन फ़र्म है और कुछ डॉक्यमेंट्स है आप चेक कर लीजे पेपर्स हो सब क्लियर हैं, लेकिन रिटर्न की गारंटी के है? Sir, रिटर्न की गारंटी के लिए वो अपने लैंड के पेपर्स करेंगे और मेरे शोहर के अच्छे दोस्त है, फ्रॉड नहीं है अच्छा अच्छा, इन सारे लोन्स में उसके पती पंकज, एहमद, वो भी इन्वाल था? हाँ Sir, जोती ने बताया था कि जितने भी क्लाइंट थे, वो उसके पती के थुरू आये थे शुरू में तो Sir, उसने EMI प्रॉपर टाइम पर करवा करना, Sir मेरा विश्वास जीत लिया लेकिन अभी चार-पाँच महिने से, Sir, लोन की एक भी EMI नहीं आ रही है, Sir और यही एमउंट मेरा कुछ 26 लाख रुपे आटका पढ़ा है, Sir 26 लाख? अचिया, Sir, इतना बड़ा अमाउंट था, इसलिए, Sir, मुझे जोती के पर प्रेशर डालना ज़रूरी हो गया, Sir जो लोन आपके तुरू सैंक्शन हुए है, वो रिकवरी नहीं हुई ना, तो पैसे सारे आपको बनने पढ़ेंगे या फिर जेल जाना पड़ेगा, समझी आप? और सर फर वो एक दिन अचानक गायव हो कई और मुझे डाउट हो गया, मैंने सारे पेपर मंगवाई और चेक किया, और सारे पेपर सर फजी निकले जिन एकाउंट्स में लोन ट्रांस्वर हुए, वो एकाउंट्स भी फर्जी निकले इस सारे लोन्स जो भी जोती कितुर सेंक्शन हुए थे उनके सारे डॉकुमेंट्स और वो लोन का पैसा जिन जिन अकाउंट्स में टांसरवा था सबकी डिटेल्स चाहिए अर्चब थे जोती के बज़े से चाहिए जोती के बज़े से चाहिए जरब पता करो इसमें कितनी सच चाहिए जोती की पोस्टम रिपोर्ट उसकी मौत रात आट से नो बज़े के वी सर पे रॉड या किसी भारी चीज़ से वार करने के वज़े से हुए जिस वज़े से उसकी स्कल की हंटी बुरी तरह तूट गई और उसकी बॉड़ी को जलाने की कोशिश को की गई लेकिन पेट्रोले केरोसीन जिसे किसी चीज का इस्तमाल नहीं किया गया जोती जो घर से बैग लेकर भागी थी वो भी उसकी बॉड़ी के पास खुला हुआ जो कपड़े थे वो भी इसकी बॉड़ी पर अधिजले मिले इसका मतलब की बॉड़ी को उन कपड़ों से जलाने की कोशिश की गई जिससे वो बॉड़ी जली नहीं और हमारी पैचान में भी आ गए तर लगता तो ऐसी और ये पंकर जुसके कॉल रिकॉर्ड से कुछ पता सारे अकाउंट को भी फर्जी डॉक्यमेंट में खोले गए पता करो ये सारे अकाउंट किसने और कैसे खुलवाए और ये भी पता करो इन सारे अकाउंट से किसने और कब-कब पैसे निकलवाए इससे से इस पंकर जो जोती के फ्रॉड का पता चले शाहिए जी से और सुनो यह बिक्टो, इसका भूच पता चला? सर नहीं, हमारी खबरी काम कर रहे हैं, लेकिन अब तक कोई इंफोर्मेशन नहीं मेल पाई हमने गाओं के लोगों से भी पॉलीगेमी बहु वीवा के बारे में पूचताच करने की कोशिशी सब लुक जोती के भागने को गाओं की इज़त के ता जोड रहे हैं, कोई कुछ नहीं बता था शर्मा यह तो पता करना पड़ेगा कि जोती घर से भागने के लिए जूट बोल रहे थी सच मुच में असा था कि दोनों भायों से बीवी बना कर उसके साथ रेप कर रहे थे तो बिट्टो को ढूड़ना पड़ेगा क्योंकि वो ही असली सचाइजा सर इन में से आधी से जाधा एकाउंट्स खाली कर दियेगे एकाउंट में साथ से आट लाख रुपए बचे हो उनी में से एकाउंड में से जोती के मुर्डर के बार एकाउंट में से पैसे निकाले गए और एकाउंट्स पुटेज भी निकलवाओ सर पंकच की मोबाईल लोकेशन के मुताबिक जिस वक जोती को किड्नाप किया गया है उसकी मोबाईल की लोकेशन जैपूर के जगतपुरा एरिया की ती पर ये भी पता चला कि हर महीने पंदरा दिन में उसकी मोबाईल की लोकेशन उसी एरिया में तीन से चार दिन के जैपूर बुलिस पंकच के तलाश कर रही है लेकिन उप तक हाथ ने लगा है और सर इसमें डेली हर्यानाम बॉर्टर के उस एट्यम की फुटेज है यह पर जोती के मड़र के बाद से पच्छी सार रुपे निका लेगा है यहाद मुँपे गंसा बांदा हुआ है जखल तो पहिजान में नहीं आ रही है शर्मा पंकर जैसा तो नहीं लग रहा है कि बॉडिस्ट्रक्स से से मैच नहीं हो एक काम करो इस ATM से इस टाइम पर जितने भी नोट निकाले गए उनके सारे सीरेल नंबर बैंक से पता करो और हां वो लड़के जो वेरिफिकेशन के लिए जात एक्सक्रीज में अलो ठीक है सर बिट्टो का पता चल कि कहा है वो एक आदमी को रस्ते पर बेहोश पड़ी मिली थी वही इसे हॉस्पिटल लेकर राया जैसे इसे होशाय बोली पुलिस को बलाओ बहुत ही डरी हुई थी कहां थी तुम इतने दे और किस से बच कर भाग रहे थी और चानवर लोग ऐसा वो इंसानों का परिवर नहीं आख्शा से वह लोग गाव में अम्मा की तब्यत खराब है थोड़े पैसे चाहिए तो चार दिन पहले तंखा दिये तिर को अब किस बात के पैसे मांग रही है कर दोचिए है थोड़ा एडवांस चाहिए काम कर के सब क्याद काम तो बड़ा तु यहां चलारी से लॉर्इस है लाकों में सैलरी है जो तुझे एडवांस चाहिए बाई धाहिए भाई ध्यान घ्यान अथि एस पे लिए बागना जाये रुद कषी और टाल्सी ले क्या जोटी घर से गई क्योंड़ाइब तो कितेना पैसे चीए है दस हजार चीए थे तस बस यह ले पूरे भी से वापस नहीं करना तेरे को मैं खुद वसूल कर लूँगा हाँ देख नहीं क्या रहा है तेरे को मा का इलाज कर आए नहीं अबार का सोच कर हम सब बर्दाश करते थे अच्छा ये जोती घर से गई क्यों थी उनकी किसमत भी हमारी तरफ उन्टी थी कि अच्छाने के नाम पर बेडिया लोग भावी के साथ सवर जस्ती करते हैं दोनों माईयों के लिए एक ही भी ही ऐसा हो तो सही क्या उन्होंने वहां से भाग के बागने के बाद मतलब रामफल और उसके दोनों बेटों ने तुम है कैद करके रखा था पर मजबूरी में ही सही तुम वह कर रहे थी जो वह करवाना चाहते थे तेरे इन दो नायलायकों ने पहले जोती की जिंदगी बरबाद की और तूने बिक्टो की जब जोती से वारिस चाहिए था तो उसे मारा क्यों? हमने उसे नहीं मारा हमें तूने नहीं मारा तो तेरे नालायक बेटों ने मारा होगा ना? मारा होता है तो थारी आके इसको बचाने के इंजजार थोड़ना करते है कद का मार देते सर अमने नहीं मारा? साब वाजसी खातिर अमने बिट तो को नहीं मारा तो जोती को कहां से मारेंगे हम चर्मा ये इतनी असानी से नहीं बताएंगे तड्डिया तोड़ो इनकी साच पोलने साच पाम करते हैं तार्गेट पूरा नहीं होता तो सेलरी भी नहीं मिलती इसलिए जो भी विक्ति जहां वोला लेता है वेरिविकेसिंग के लिए बहां चले जाते है उन लोगों को देखें को पैचान होगे? हाँ सर शियोड परिशन जाएंगे सर बता थे बताओ सर हमें जुटे वेरिविकेशन के लिए पैसे मिलते सर किसने दिये थे उपैसे? बोल सर पंकज ने वह हमें अलरा जहां पर मिलने के लिए बुलाता था और उसने कहा था इस काम के लिए पैसे मिलेंगे और अमान भी गये पर कुछ दी बाद पैसे आना बंद हो गये और वो दोनों गायब भी हो गये वो दोनों? दूसरा कॉन था? मतलब वो यह औरत थी? नहीं सर वो औरत नहीं आजबी था पंकच भाई अकाउंट्स कुछ गड़ो पे रूली है मैं बैठा हूँ ना बैंक में तुम लोग टेंशन मतलो मैं सब संभाल लूँग तुम पर कोई हाथ नहीं दा ले ले तू तो उन्हें बचा रहा था ना? तो अब आया ना पुलिस के हाथ में तो अब कौन बचाएगा तुझे पंकच कहा है बोल पंकच कहा है सब जैपुर में जी पंकच ही रहता है कौन पंकच? यहां मैं मेरे बेटी और मेरे हस्बेंड रहते हैं और उनका नाम पंकच नहीं निखिल है वो तिखे वो आ रहे है प्रिफ रहे है प्रिफ निखिल मेरे असली नाम निखिल है मेरे जुट कहा था कि मेरे नाम पंकच है सर मैं पैले से शाधिश हुदा हूँ और जुटी को मेरे सचके बार में पता ना चल जाए इसली लिए जूट का सहरा लिया था समझ गया आगे बोल सर सुमिद और मैं एक साथ जैपुर से दिल्ली आये थे सुमिद की तो दिल्ली में बेंक में नौकरी लग गई तwurf मुझे कहीं जौप नहीं मिली सुमिद के साथ मिलकर एक plan नाये तू अगर अपने बैंक में फर्जी अकाउंट्स फलवा दे तो हम लोग रात और रात अमीर हो सकते हैं अब इतने सारे अकाउंट्स फोन लेगे लिए बहुत सारे लोग और डोक्यूमेंट्स ही है अब यह वेरिफिकेशन होता है यार बैंक की तरफ से तू पस वेरिफिकेशन संभाल ले लोग और डोक्यूमेंट्स में अरेंज कर दूगा सर में सेल्स में था लोगों को फसाना मुझे बहुत अच्य से आता है पैसों का लालच देकर मैंने कुछ लोग खड़े की और इसने फर्जी डोक्यूमेंट्स पर उनके अकाउंट खुलवा दिया और उसके बाद तुने जोती को बेवकूब बनाकर फर्जी प्रॉपर्टी के कागजात बनाए और उन कागजात पर लोन्स उठाए जी सर पूबेचारी तुछे परिश्टा समझ रीक तो शैतान निकला तुमारा क्यों नहीं सर मैंने में में मारा एक जोती को अच्छा इख ये जिस दिन जोती का मारडर हुआ तरी लोकेशन उसी गाउं में थी तच बोल यो मारा उसे तर मैं मानता हूं कि मैं जोती के गाउं गय जोती के गाहों जाना खत्रे से खाली नहीं है और मैं क्या करता है वही बार बार पून करके बुलारी थी तो मुझे लगा मैं गाहों जाओंगा उसे एमोशनली ब्लेकमिल करूँगा और अपना पास्भू को रेटियम ले लोगा तुमने मुझसे जूट बोला तुमने अगर पास्भू को रेटियम चाहिए नो तुम्हारी नियत मैं समझ चुकी हो पंकच अब तुम्हें पास्भू को रेटियम कुछ भी नहीं मिलेगा पर सर उसके बाद जोती वहाँ से चली गई मेरे भासे वे पैसे मिलने का कोई चारा ही नहीं था और सर मैं जानता था कि एक दिन सामने ज़रूर रायागा इसलिए मैं चुब बैड़ गया था पर सर मैं कसाम से क्या रहा हूं सर मैंने जोती को मारा नहीं है जाना गाओं में पता करो कि कौन है जो अचानक से अमीर बन गया है तब पैसे उड़ा रहा है जू सर वो तो खुद लोगों को बोल रहा है कि उसी नहीं जोती का मर्डर की जोर शोर से शाधी की तैयारिया चल रहे है पर एडवांस में वही सीरियल नंबर के नोट्स बाट कि उठाओ इसे तो गटा क्यों मारा अपनी बेटी को कदिना मन नहीं मारा मारी चोरी ने अच्छा जो तो खुदी बताता है वह घूम रहा है पूरे गाओं में कि मैंने अपनी बेटी को मार दिया वो क्या है अरे वो तो इजज़त की खातिर जूट बोलना पड़े दरोग जूटी का मड़र उसी ने किया है यूँ तो जूटी को मारने के बाद एटीम से पैसे तूने निकाले था और वो एटीम काड तूने इसे दिया हाँ क्योंकि मेरी शाद्दी ना होने में स्रिफ दो ये प्रॉब्लम थी एक पैसे की और एक दीदी के वज़े से जो हमारी ब जूटी को ना करा रहा था पर फिर दिदी ने एटीम देखे और पास्बुक देखे और पैसे की प्रॉब्लम सॉल्व कर दीती है चोटी मुझे माफ करते है मारी वज़े से तेरी शादी तूट गई इस सब मारी वज़े से हुआ है ना अब मैं है इसे ठीक करोंगी ये लि मैंने बबलु को बताया कि हमारी पैसे की प्रॉब्लम सॉल्व होगी है तो तो इसने कहा पैसे तो हो गए पर जो दाग इज़ेत पर आगे उसका के जब तक वो नी धुले रहा ना मारा पुना ब्या के लिए हानी करे और उपर तक जोती थारे ही घर में थारे ही साथ रही मैंने थारा बाप नहीं समझ ही मारने के पिले उसकी तीमरतारी में लगा हुए अरे वो नहीं मार रहा तो के हो गया हम मार देते हैं है ना और सारा पैसा भी हमारा ही हो जाएगा और तेरा बाप भी खुछ हो जाएगा उसके बाद दी जहां भी जाती मैं पूरे निजर तो मैंने बबलू को कोल करके सब बता दिया जीदी निकल चुकी है अगर मैं सारे पैसे बापु ने दे देती तो मुझसे हजार सवाल पूछता इसलिए मैंने पैसे बबलू को दे दिये यह कैप कर कि इजद तो वापस आ गई है तो फिर अब शादी पैसे के वज़े से क्यों रुके और यह पैसे उसने बाप को दे दिये और वैसे भी मेरी शादी दिदी के वज़े से तूटी थी हमारी बदुनामी हुई थी पहले जसा सब करना था तो इसलिए मार दिया दीदी को अब जाओ जिल वही नेकलेगी तुमारी बाराद हम सुधरेंगे तो समाज सुधरेगा हम गलत बातों गलत चीजों के आगे घुटने नहीं टेकेंगे आवाज उठाएंगे तो समाज बदलेगा अब मैं अनूप सोनी आप से विदा लेता हूँ फिर मुलाकात होगी ग्राइम पेट्रोल सतर्क में एक और नए कीस के साथ तब तक अपना और अपने परिवार का ख्याल रखें सतर्क रहें, सुरक्षित रहें और देखते रहें ग्राइम पेट्रोल सतर्क जेहन